तो दोस्तों आज हम बात करेंगे mirzapur season 3 के एपिसोड टेन प्रतिबिंब की। तो दोस्तों इस एपिसोड की शुरुआत kaleen bhaiya की कट्टा फैक्ट्री से होती है, जहां तौसीफ सभी काम वालों से बात करता है। तभी वहां गोलू आ जाती है, तो फिर सारे लोग चले जाते हैं। उसके बाद गोलू अपने गांव की मरहम पट्टी करती है, वह अपने हाथ की हथकड़ी काटती है। उसके बाद गोलू को पता चलता है कि गुड्डू जेल में है, वह उसके पापा ने आत्महत्या कर ली। उसके बाद गोलू सत्या के पास कॉल करती है, वह जेपी यादव के साथ मीटिंग करने के लिए बोलती है। उसके बाद जेपी यादव का बंदा जरीना को लेकर जेपी यादव के पास जाता है। उसके बाद जेपी यादव जरीना से मिलता है, जहां जेपी यादव जरीना को खरीदना चाहता है। वह माधुरी व उसकी सरकार को खत्म करने के लिए बोलता है, तो जरीना हाँ बोल देती है। माधुरी की सरकार खत्म करने को वह खुद को सी एम बनाने की बोलती है। उसके बाद जरीना जेपी यादव के साथ हम बिस्तर होती है। उधर दूसरी तरफ माधुरी लोगों को संबोधित करती है, लोगों के सामने भाषण देती है। उधर दूसरी तरफ जरीना को सारे एम एल ए के साथ माधुरी के अपोजिट नेता अपने पास बुलाता है, लेकिन जरीना शरद के पास चली जाती है, वह उसकी बात शरद से करवाती है और ये बात जेपी यादव को भी पता चल जाती है। उसके बाद गोलू जेपी यादव से मिलती है, जहां वो माधुरी को तोड़ने की बात करती है। उधर दूसरी तरफ डिम्पी सारे एविडेंस लेकर माधुरी से मिलती है, जहां माधुरी को पता चल जाता है कि शरद एक क्रिमिनल है। उसके बाद शरद माधुरी से मिलता है, जहां वो बताता है कि सारे एम एल ए एक जगह हैं। वहीं माधुरी शरद से उसके पास्ट के बारे में पूछती है। वहीं शरद बताता है कि kaleen bhaiya जिंदा हैं। उसके बाद माधुरी kaleen bhaiya से मिलने को बोलती है। उसके बाद माधुरी बीना त्रिपाठी से मिलती है, जहां बीना माधुरी से बोलती है कि मैं mirzapur चलाना चाहती हूं। वहीं माधुरी kaleen bhaiya के बारे में बता रही होती है, लेकिन फिर नहीं बताती है। उधर दूसरी तरफ होम मिनिस्टर सोलंकी जेपी यादव से मिलता है। उसके बाद गोलू भी वहां आ जाती है और तीनों बात करते हैं। उसके बाद kaleen bhaiya को दिखाया जाता है, जहां शरद भी होता है। वह शरद पूर्वांचल को लेकर बात करता है। वहीं kaleen bhaiya mirzapur की गद्दी पर शरद को बैठाने की बात करते हैं, वह एक बैठक बैठाने को बोलते हैं। वहीं शरद kaleen bhaiya को माधुरी से मिलने को बोलता है, तो फिर माधुरी kaleen bhaiya से मिलने जाती है और kaleen bhaiya से मिलती है। हाँ, kaleen bhaiya बोलते हैं कि mirzapur की गद्दी पर शरद बैठेगा, तो माधुरी बताती है कि बीना त्रिपाठी व लल्ला और गुड्डू पंडित चाहिए तो वही करोगे जो मैं कहूँगी, और वहाँ से चली जाती है। उसके बाद प्रयागराज में एक बैठक होती है, जहाँ शरद भी होता है, जहाँ मुनव्वर बोलता है कि पूर्वांचल का हर फैसला पश्चिम करेगा। उसके बाद एंट्री होती है kaleen bhaiya की और mirzapur की गद्दी का दावेरा बताते हैं, लेकिन तभी kaleen bhaiya शरद को गोली मार देते हैं और बाकी बाहुबली को भी गोली मार देते हैं। वहीं पुलिस आ जाती है, वहीं शरद लड़खड़ाते हुए mirzapur की गद्दी पर बैठता है। वह kaleen bhaiya को पुलिस लेकर चली जाती है। उसके बाद kaleen bhaiya बीना त्रिपाठी से मिलते हैं। वह उसके बाद kaleen bhaiya को जेल में गुड्डू से मिलाने के लिए ले जाया जाता है, लेकिन गुड्डू जेल से भाग जाता है और सीधा गोलू से जाकर मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पे ये सीरीज खत्म हो जाती है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट करके बताइएगा आपको ये वीडियो कैसी लगी।